Hi, welcome to UPSC history Guru और मैं हूं आपका गाइड Suhail TurkieUPSCHISTORYGURU। और आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आपके लिए आए हैं जहां पे हम लोग बात करेंगे आज स्टैंडर्ड बुक्स की। आज का जो कंटेंट रहने वाला है बेटा, आज हम बात करेंगे कि upsc के एग्जाम में जो हमारी स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनका किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और किस बुक के लिए कौन-कौन सी बुक्स जो है वो इम्पोर्टेंट रहती हैं। ncert ऑलरेडी हम फिनिश कर चुके हैं। स्टैंडर्ड बुक्स की अगर हम बात करें तो हम लोग हमेशा उन बुक्स को कहते हैं जिन बुक्स का कंटेंट बहुत अच्छा होता है और प्लस उस कंटेंट के साथ ऑथेंटिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, यानी ऑथेंटिसिटी यानी क्या वो सही है या नहीं। आप सब जानते हैं कि हर एक बुक यानी कि जब हम जी एस वन और G S two and then G S three and then G S four की बात करते हैं तो हर एक के लिए अलग-अलग बुक्स का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमें अगर history की बुक्स देनी है तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है वो स्पेक्ट्रम को प्रेफर करते हैं या फिर कोई बच्चे जो है वो बिपिन चंद्रा। तो दोनों बुक अच्छी हैं। हमारा काम सिर्फ ये है कि कंटेंट सही होना चाहिए। पॉलिटी के लिए हम लोग लक्ष्मीकांत का इस्तेमाल करते हैं, तो लक्ष्मीकांत के ऊपर भी एक वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। उसके बाद जो हमारी इकोनॉमी की बुक है जिसमें हम रमेश सिंह का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और जियो में जीएस की हम, अ, जीएस, अ, जीएस की बात करते हैं। और, अ, मोस्ट ऑफ द टाइम आपने देखा होगा कि जो बुक्स हम लोग प्रेफर करते हैं, हमारा ये मानना है कि जो काफ़ी सारे बच्चे जब, अ, लड़ाई करना शुरू कर जाते हैं सर कि कौन सी बुक जो है इम्पोर्टेंट है, अ, फॉर, अ, ऑल द बुक्स, जैसे हम, अ, बुक की बात करते हैं तो कौन सी बुक जो है वो बहुत अच्छी है, तो मैं उनको हमेशा कहता हूँ कि इसमें बुक्स की लड़ाई नहीं है। इम्पॉर्टेंट ये है कि जो भी बुक आप पढ़ते हैं उस बुक को आप कितना अंडरस्टैंड करते हैं। अब देखिए जीसी लियोंग जो है यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है जियो के लिए, ठीक है। तो हर एक बुक जैसे रमेश सिंह हो गई या लक्ष्मीकांत हो गई, इन सारी बुक की इंपॉर्टेंस है। और ऐसा नहीं है कि यही बुक्स इंपॉर्टेंट हैं, बट ये है कि कंटेंट के हिसाब से ये बुक प्रेफर की जाती हैं और आप लोगों को भी ये लेनी चाहिए। जैसे ही हमारा ncert का पार्ट खत्म हुआ, हमने ncert के ऊपर ऑलमोस्ट सारी जो है बुक्स की मैंने बात की। अब टाइम आ चुका है कि हमारी स्टैंडर्ड बुक्स कौन सी होंगी। बहुत सारा समय इसमें गुजर जाता है, पूछने में गुजर जाता है लोगों से कि सर ये वाली बुक पढ़ें, ये वाली बुक पढ़ें। तो उसको ख़त्म करने के लिए आज हम history की बात करेंगे, कल पॉलिटी की, फिर इसी तरीके से इकोनॉमी की। और मैं आज बताने जा रहा हूँ स्पेक्ट्रम की बुक में से कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं और कौन से टॉपिक स्किप करने हैं। इसकी लिस्ट बना लीजिए, अपनी कॉपी पेन खोल लीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसको सब्सक्राइब करें and do share with your, uh, with your friends और जो upsc की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो, और I hope कि इस वीडियो के बाद आप लोग मुझे अपने नोट्स भी भेजेंगे। काफ़ी सारे बच्चे नोट्स भी भेज रहे हैं जो कि बहुत अच्छा है, बाकी लोग भी उससे फ़ायदा ले रहे हैं, उनको फ़ायदा ये हो रहा है कि बाकी बच्चे भी इस तरीके से यूज़ करेंगे, कैसे वो आ, बहुत अच्छे से मैंने काफ़ी सारे बच्चों ने देख आ, मुझे लगता है कि आ, उन्होंने मुझे जब नोट्स भेजे और मैं जब ग्रुप्स में शेयर करता हूँ तो काफ़ी सारे बच्चे खुश होते हैं कि सर प्लीज़ हमें इस तरीके के नोट्स चाहिए। सो आप जितने भी बच्चे मुझे नोट्स भेज रहे हैं thank you so much for that. देखिए आज मैं जब स्पेक्ट्रम की बात कर रहा हूँ <clears throat> तो स्पेक्ट्रम को पढ़ने का एक तरीका क्या है कि हम वीक के हिसाब से बांट देते हैं। देखिए फर्स्ट वीक में आपको क्या करना है, वीक के हिसाब से ले लीजिएगा। फर्स्ट वीक में आपको सबसे पहले क्या करने की कोशिश है, पहला आता है चैप्टर फर्स्ट। जी हाँ, चैप्टर फर्स्ट में कौन सी चीज पढ़नी है और कौन सी नहीं पढ़नी है। चैप्टर फर्स्ट आप जब खोलेंगे तो चैप्टर फर्स्ट आपको बताएगा source of sources of history, कौन कौन से सूत्र हैं, यानी कि history ऑफ मॉडर्न इंडिया। बेटा देखिएगा, मैं एक एक चैप्टर के बारे में बताने जा रहा हूँ और आपको यूट्यूब पे इतना ब्रीफली कोई नहीं बताएगा जितना मैं बता रहा हूँ। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चैप्टर है, चैप्टर फर्स्ट है और इस चैप्टर को मैं ये कह सकता हूँ ये स्किप नहीं होना चाहिए। हाँ, लेकिन एक चीज याद रखिएगा कि यहाँ से आपको प्रश्न नहीं बनेगा, या आप ये उम्मीद मत कीजिएगा कि यहाँ से कोई क्वेश्चन आने वाला है। ये सिर्फ आपको एक जर्नल व्यू देगा, यानी यहाँ से एक बच्चे को पता चलता है कि आखिर मॉडर्न इंडियन history क्या है। सो जर्नल व्यू के लिए आप ये चैप्टर पढ़ेंगे। Not that important just to come quick reading करनी, जल्दी से आप पढ़ लेंगे। इसमें आप एक काम कीजिए, जल्दी जल्दी इसको पढ़िएगा और खत्म करने के लिए ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ से कोई इतना कुछ खास पूछेगा, वो क्यों रीडिंग करनी है कि क्या पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि चैप्टर फर्स्ट सिर्फ हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट है। तो इंट्रोडक्शन पार्ट आप कंप्लीट करेंगे और उसको खत्म करने के बाद आप जो है सीधा चैप्टर नंबर फर्स्ट और चैप्टर नंबर टू, ये दोनों चैप्टर जो हैं ये आपको इंट्रोडक्टिव चैप्टर्स कहे जाते हैं। तो स्पेक्ट्रम के पहले चैप्टर, दोनों चैप्टर जो हैं वो सिर्फ सोर्स के बारे में बताते हैं, बाकी कोई भी चीज नहीं बताते हैं। चलिए अब बात करते हैं सर कि इसके बाद हमारे लिए कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है। तो बेटा इसके बाद आ जाएगा आपका चैप्टर नंबर थ्री। अब ये चैप्टर थोड़ा सा थोड़ा सा क्या कह सकते हैं, चैप्टर नंबर थ्री जो है, चैप्टर का नाम भी बता रहा हूं, चैप्टर का नाम है एडवेंट, एडवेंट ऑफ यूरोपियंस। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है भाई, पढ़ना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा इन इंडिया। ये बोल रहा है कि यूरोपियनों का आगमन, जो यूरोप के लोग इंडिया के लिए आए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा। इसमें आपको सबसे पहला पॉइंट ये पढ़ना है कि वहां पे दिया हुआ है, यहाँ पे क्या पढ़ने की जरूरत है, राइज एंड फॉल पढ़ना है आपको। देखिएगा ऐसे ही लिखा है, rise and fall of all the European. अंग्रेजों के बिना बाकी के सारे यूरोपियंस जितने थे उनका डाउनफॉल कैसे हुआ, आप स्किप नहीं कर सकते, कर ही नहीं सकते। दूसरा इसमें आप पढ़ेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा इसमें, इसी चैप्टर में आपको आएगी कार्नेटिक वॉर। बेटा इसको मैं आगे लिखता हूं, very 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 important, इसको आप नहीं छोड़ सकते, बहुत अच्छे स्पेक्ट्रम में दिया है, बिपिन चंद्रा में भी दिया है। और उसके बाद तीसरा इसमें पॉइंट जो आएगा that is the causes of success. आप बताइए कि क्यों यहाँ पे सक्सेस ऑफ ब्रिटिश, ब्रिटिश कामयाब क्यों हुए। बेटा ये टॉपिक जो है मैं इसको रेड कलर में डाल रहा हूं, यही तीन पॉइंट्स आप पढ़ेंगे, इसके आप बनाएंगे नोट्स, और ये नोट्स जो होंगे ये बहुत ही सही तरीके से, सिर्फ तीन टॉपिक्स आपको यहां से लेने हैं, बाकी की चीजों को आप स्किप कर सकते हैं। So chapter number three advent of Europeans, ये अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो प्लीज इनको देख लीजिएगा। उसके बाद हम बात करेंगे सर क्या चैप्टर नंबर फोर्थ में दिया है। जी हाँ, जब आप चैप्टर नंबर फोर्थ पढ़ेंगे तो चैप्टर नंबर फोर्थ में चैप्टर का नाम है India on the eve of British. याद रखिएगा, India on the eve of British conquest. Sir ये वाला टॉपिक हमें क्यों पढ़ना है और इस टॉपिक में कौन-कौन से पॉइंट पढ़ने हैं। एक तो मैं आपको चैप्टर भी बता रहा हूं, पॉइंट भी। बेटा इसमें पहली चीज जो आपको पढ़नी है, बहुत ही महत्वपूर्ण जो है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहां पे आपको पढ़ना है later Mughals. Please Mughals, later Mughals से क्या गलतियां हुई। फिर आपको बताएगा ये causes of fall of Mughal empire, Mughal fall of Mughal, किस तरीके से मुगल जो है वो डाउनफॉल हुआ। और यहां पे एक और टॉपिक आपको आएगा राइज ऑफ रीजनल स्टेट। जी हाँ, राइज ऑफ रीजनल स्टेट, अचानक से रीजनल स्टेट्स किस तरीके से बनी इनके ऊपर। तो ये बनता है chapter number four, that is the important topic, ये आप कंप्लीट करेंगे ही करेंगे। सो यहाँ पे इस टॉपिक में मैंने जैसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिखा है, this topic is also going to be a very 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 much important. अगर ये स्किप हुआ तो भाई आप समझ लीजिए कि आपने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री को नहीं समझा। सो होपफुली जो जो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूं आप उसको, आ, जरूर कॉपी पे भी लिख रहे होंगे और उससे आपको फायदा भी होने। सो यहाँ तक हमने कंप्लीट किया। मुझे उम्मीद है कि आप, अ, जो है इसको कंप्लीट करेंगे। So chapter number fourth is very much important और चैप्टर नंबर फोर्थ में आप ये सारी चीजें कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। आया हम बात करते हैं सर अब चैप्टर नंबर फिफ्थ की। अब यहाँ पे देखिएगा जो मैं चैप्टर नंबर फिफ्थ की बात कर रहा हूँ, चैप्टर नंबर फिफ्थ आपको क्या-क्या चीजें बताएगा। अब जब चैप्टर नंबर फिफ्थ खोलेंगे तो इसमें आपका टॉपिक का नाम है एक्सपेंशन, यानी कि विस्तार कहते हैं हिंदी में, एक्सपेंशन इन कंसोलिडेशन, और किस तरीके से इन्होंने अपने पावर को कंट्रोल किया और भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में फैल गए। Consolidation of British power in India.
देखिए इस टॉपिक में से आपको क्या-क्या पढ़ना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें आप कुछ स्किप नहीं कर सकते। फर्स्ट इसमें पॉइंट आपका है ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट। आइए बताइए कि भारत के अंदर ये जो अंग्रेजी सरकार थी इन्होंने ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट कैसे किया, यानी कि ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट एक्सीडेंटल था, देखिए आपको ये बताना पड़ेगा, एक्सीडेंटल था या फिर इंटेंशनल था, जानबूझ के किया गया था या खुद ही हो गया, इसके बारे में बताइए। यह सवाल यूपीएससी कर भी चुका है, सो प्लीज बेटा लाल करके यहाँ ये जो अंडरलाइन कर रहा हूँ ना, तो प्लीज इसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। अगला टॉपिक जो होगा दैट इज द, uh, कॉजेस। बताइए यहाँ पे कॉजेस ऑफ सक्सेस, किस तरीके से सक्सेस ऑफ ब्रिटिशर्स, किस तरीके से ब्रिटिशर्स जो है यहाँ पे कामयाब हुए अपने मकसद में। फिर अगला है कि इन्होंने ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट बंगाल, ब्रिटिश ने कैसे बंगाल को कॉन्क्वेस्ट किया, कॉन्क्वेस्ट ऑफ बंगाल। अगर ये कर लिया बेटा तो आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री कंप्लीट है। इसी में आपको पढ़ना है एंग्लो मराठा वॉर। जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एंग्लो मराठा स्ट्रगल पावर के लिए हो रहा था, ठीक है। अगला पॉइंट इसमें आप पढ़ेंगे इन्होंने कैसे किया कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध, सिंध को कैसे कंट्रोल किया, कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध, सिंध का एरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है। उसके बाद पंजाब, पंजाब का एरिया, और फिर ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे दो चीजें आप पढ़ेंगे। यहाँ पे पढ़ना है आपको सब्सिडरी अलायंस, यहीं पे आएगा, और डॉक्ट्रीन ऑफ लैप्स, इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़िएगा, ये चैप्टर नंबर फाइव में आपको बताएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मच इंपॉर्टेंट। इस तरीके से आपने पाँच चैप्टर कंप्लीट कर लिए। आइए बात करते हैं अब चैप्टर नंबर सिक्स की। चैप्टर नंबर सिक्स जो है, चैप्टर नंबर सिक्स एक बहुत ही अच्छा है और आप सब जानते हैं कि ये सबसे इंपॉर्टेंट माना गया है जब हम बात करते हैं the revolt of 1857, the revolt of 1857, most important topic in the UPSC. इसको पढ़ने के लिए आपको क्या-क्या पढ़ना है। 1857 के अंदर सबसे पहले आपको पढ़नी पड़ेगी पीजेंट मूवमेंट, वरना लड़के क्या करते हैं, सीधे आप लोग 1857 पढ़ लेते हैं। पीजेंट मूवमेंट के साथ यहीं पे आप फिर उसके बाद पढ़ेंगे सिपाही म्यूटनी, क्योंकि ये एक सिपाही म्यूटनी थी, तो म्यूटनी यानी कि जो है, फिर उसके बाद इसमें पढ़ना है आपको वीकनेस, आपको यही पढ़ना है, आपको ज्यादा नहीं पढ़ना है, वीकनेस ऑफ द म्यूटनी, यानी यूपीएससी ने जो डिमांड की है वो ही पढ़ना है, आप उसको खुद कुछ जोड़ नहीं सकते। बस जो चैप्टर नंबर सिक्स में तीन चीजें, फिर चैप्टर नंबर सेवन है, पूरी तरीके से आप बताइए the revolt of 1857, the revolt of 1857 के इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें, इसमें बताना है आपको कॉज, बताइए जी कॉजेस क्या थे, क्यों हुआ, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट लीडर, कौन-कौन से इसमें लीडर्स थे, ठीक है। उसके बाद आप बताइए सिग्निफिकेंसेस, यानी कि सिग्निफिकेंस ऑफ रिवॉल्ट, क्या फायदा हुआ।
of revolt. तो बस ये चैप्टर इतना ही है। तो देखिए कितनी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इन पॉइंट्स के ऊपर बात करनी है, आप अननेसेसरली कोई भी पॉइंट और इसमें नहीं जोड़ सकते। चैप्टर नंबर 8 जो है उस चैप्टर का नाम है सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट। जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिफॉर्म मूवमेंट जो नाइनटीन सेंचुरी में हुआ था, इसके बारे में बताइए। अब इसमें क्या है कि आप जब चैप्टर नंबर 8 भी पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर 8 पढ़ रहे हो और चैप्टर नंबर 9, तो दोनों याद रखिएगा। सोशल कल्चरल रिफॉर्म मूवमेंट भी इसी में आएगा। वो ऊपर है सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट और दूसरा है सोशल कल्चरल रिफॉर्म मूवमेंट, तो दोनों एक ही हैं। इन दोनों को आपने मिला के पढ़ना है क्योंकि इसमें एनालिटिकल अप्रोच करके पूछता है। तो टॉपिक क्या पढ़ने है सर? पहला पढ़ना है impact of Britishers. Impact of Britishers, Bharat के अंदर क्या इंपैक्ट पड़ा ब्रिटिशर्स का सोशल रिफॉर्म पे, कौन-कौन से रिफॉर्म उन्होंने किए हैं, ठीक है। पोजीशन ऑफ विमेन क्या थी, आपको पता है पोजीशन ऑफ वुमेन बहुत ही ज्यादा खराब थी, उसके ऊपर सोशल मूवमेंट में कौन-कौन से, यहाँ पे आप लीडर्स की बात करें कौन-कौन इसमें था, और इसके सिग्निफिकेंसेस की बात करें क्या फायदा हुआ सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट करने का, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। उसके बाद चैप्टर नंबर 10 के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे ये चैप्टर नंबर 10 में बताता है beginning of, beginning of modern nationalism, Bharat के अंदर किस तरीके से राष्ट्रवाद फैला, 10वां चैप्टर होगा। और इसी में आपको, अ, जो ये चैप्टर आप पढ़ेंगे, एंड चैप्टर नंबर 11, दोनों चैप्टर एक साथ है, इंडियन नेशनल मूवमेंट। अब मैं साथ क्यों बता रहा हूं, क्योंकि राष्ट्रवाद की वजह से इंडियन नेशनल कांग्रेस भी बनी, तो ये दोनों चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। पहले आपको पढ़ना है इसमें चैप्टर नंबर 10 में आपको पढ़ना है फैक्टर्स, उन फैक्टर्स की बात करें जिसकी वजह से राष्ट्रवाद फैला, leading to growth of, growth of nationalism. भाई बताइए कि नेशनलिज्म कैसे फैला, ये बताना पड़ेगा भाई, ठीक है। फिर आपको इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस में बताना पड़ेगा पॉलिटिकल एसोसिएशन, भारत के अंदर पॉलिटिकल एसोसिएशन पहले ही बनी थी, 12 के बराबर बनी थी, पॉलिटिकल एसोसिएशन बिफोर आईएनसी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और फिर एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स बताने पड़ेंगे आईएनसी की, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव क्यों बनाई गई, तो ऑब्जेक्टिव्स आप बताएँगे। फिर उसके बाद आपको एक थ्योरी पढ़ानी है, एक थ्योरी जो है सेफ्टी वेल थ्योरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप इसमें से पढ़ेंगे। इस तरीके से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आएगा आपका chapter number 12, the most important chapter, era of militant, militant, militant nationalism. एक समय वो आया जब बहुत ज्यादा तेजी से लोग जो है गन वगैरह का इस्तेमाल करते थे। और यही वो टाइम है जहाँ पे आपको पता चलेगा कि बहुत गुस्से में लोग थे। तो इस चैप्टर में और थर्टीन चैप्टर भी यही सेम बताएगा। और चैप्टर नंबर थर्टीन जो है वो रेवोल्यूशनरीज एक्टिविटीज के बारे में बताता है। तो ये तीनों चैप्टर एक ही रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज, ये सारे एक साथ आपको पढ़ने पड़ेंगे एक्टिविटीज। और चैप्टर नंबर फोर्थ जो है वो है world war, world war and nationalistic approach, world war and nationalistic approach. बेटा आप देखिएगा अप्रोच, ये होता है तरीका पढ़ने का। तो यानी ये तीनों टॉपिक जो हैं वो एक दूसरे से ओवरलैप कर रहे हैं। इन पूरे चैप्टर्स में हमें क्या-क्या पढ़ना है, तो पहले चैप्टर में वाले में हमें पढ़ना है reason of grown of the grown of militant, क्यों बने मिलिटेंट। तो पहले चैप्टर में हमें पढ़ना है कि मिलिटेंट बने क्यों, ये वाले चैप्टर में से। उसके बाद दूसरे में हमें पढ़ना है स्वदेशी मूवमेंट, भारत के अंदर स्वदेशी मूवमेंट कैसे स्टार्ट हुई। तीसरा पॉइंट हमें पढ़ना है पार्टीशन ऑफ बंगाल क्यों हुआ, partition of Bengal very good, बहुत इंपॉर्टेंट, लॉर्ड कर्जन का टाइम। फिर हमें पढ़ना है सूरत स्प्लिट क्यों हुआ, लड़ाइयाँ हो रही थी, सूरत स्प्लिट क्यों हुआ, इसके बारे में बताइए। मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म के बारे में, मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म 1909। फिर हमें बताना है होम रूल लीग मूवमेंट, ये बहुत बड़ा टॉप चैप्टर रहेगा, होम रूल लीग मूवमेंट। फिर हमें बताना पड़ेगा लखनऊ का session, very much important, Lucknow session. फिर यहीं पे हम पढ़ेंगे लखनऊ पैक्ट, ये दोनों अलग-अलग हैं, Lucknow session and Lucknow pact अलग-अलग हैं। और इस तरीके से ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। सो अभी तक हुए हैं 14 टॉपिक्स, अब आएगा चैप्टर नंबर 15। चैप्टर नंबर 15 जो है ये है इमरजेंस ऑफ गांधी। अब आप सब जानते हैं कि यहां से एक नया एरा यूज हुआ था, इमरजेंस ऑफ गांधी, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो गांधी का सबसे पहले एक चैप्टर है, फिर चैप्टर नंबर 16 गांधी से ही रिलेटेड है जिसको नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कहा जाता है। तो क्योंकि हम ये सारा मिक्स पढ़ते हैं, कॉपरेशन मूवमेंट जो टीचर आपको पढ़ाएगा। और यहाँ पे हमें पहले पढ़ना है, जब हम, अ, शुरू करेंगे तो इस टॉपिक में आपको पढ़ना पड़ेगा इमरजेंस ऑफ गांधी के साथ ही 1919 एक्ट, प्लीज इसको पढ़ लीजिए। फिर 1919 एक्ट के साथ ही आपको पढ़ना पड़ेगा, अ, एक गा-, गांधी के आते ही यहाँ पे क्या हुआ था भाई, अ, चंपारण सत्याग्रह, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे दिया भी है। फिर पढ़ना पड़ेगा अहमदाबाद, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, पढ़ा है आपने, नई बात नहीं है। फिर आप खेड़ा सत्याग्रह पढ़ेंगे यहाँ पे, खेड़ा सत्याग्रह बहुत इंपॉर्टेंट है, खेड़ा सत्याग्रह। फिर आप पढ़ेंगे रोलैट एक्ट, ये सारे आप स्किप नहीं कर सकते हैं, रोलैट एक्ट। फिर आपको पढ़ना पड़ेगा यहाँ पे जलियांवाला बाग, इस बुक में दिया है। फिर आपको पढ़ना पड़ेगा हंटर कमीशन, बहुत इंपॉर्टेंट, स्किप नहीं करना, हंटर कमीशन सवाल आ चुका है। फिर आप पढ़ेंगे खिलाफत इशू, खिलाफत इशू पढ़ेंगे। फिर आप पढ़ेंगे non cooperation, non cooperation and Khilafat movement, बस इस टॉपिक में से इतना ही। फिर आ जाएगा चैप्टर नंबर 17। चैप्टर नंबर 17 आपको बताएगा एमरजेंस ऑफ, एमरजेंस ऑफ स्वराजिस्ट, एक स्वराजिस्ट पार्टी बनी थी, सोशलिस्टिक आइडियाज, आइडियाज, रेवोल्यूशनरीज एक्टिविटीज, एक्टिविटीज, ये वाला टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें आपको सबसे पहले स्वराजिस्ट के बारे में बताना है, स्वराजिस्ट सी आर दास, मोतीलाल नेहरू। उसके बाद सोशलिस्टिक अप्रोच कैसे जागी, क्या आइडियाज आए जो रशिया से लिए गए थे, और 1920 के रेवोल्यूशनरीज के बारे में आपको बताना पड़ेगा। बस इतना ही इस टॉपिक में से पढ़ना है, बाकी आप स्किप करेंगे। चैप्टर नंबर 18 जो आप पढ़ेंगे, तो चैप्टर नंबर 18 आप पढ़ेंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर 18 में आपको पढ़ना पड़ेगा साइमन कमीशन, सब जानते हैं साइमन कमीशन के बारे में, 1928। इसी में आप पढ़ेंगे नेहरू रिपोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है नेहरू रिपोर्ट, और इसमें सिर्फ आपके दो ही चीजें हैं। और फिर चैप्टर नंबर 19 जो आएगा, चैप्टर नंबर 19 में सबसे पहले आपको पढ़नी पड़ेगी सीडीएम मूवमेंट यानी सिविल डिसोबीडिएंस मूवमेंट। फिर पढ़ेंगे इसमें आप राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस आपको पढ़नी पड़ेंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है और स्किप नहीं कर सकते आप। इसी में आपको पढ़नी पड़ेगी आपके कोलकाता सेशन, कोलकाता का एक सेशन हुआ था उसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। इरविन डिक्लेरेशन पढ़ना पड़ेगा, इरविन ने क्या कहा था, डिक्लेरेशन वहां पे बुक में दिया हुआ है। कराची का सेशन पढ़ना पड़ेगा, कराची कांग्रेस सेशन हुआ था उसके बारे में पढ़ना है आपको, ठीक है। और कम्युनल अवार्ड यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा आपको, कम्युनल अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हरिजन कैंपेन ये गांधी जी ने चलाया था, हरिजन के लिए अलग से कैंपेन चलाया गया था। और गांधी एंड अंबेडकर अलग से पढ़ना पड़ेगा पूरी तरीके से, उनके विचार अलग क्यों थे, क्या कर रहे थे ये। फिर चैप्टर नंबर 20 में जब आप जाएंगे तो चैप्टर नंबर 20, अ, में आप लोग, अ, डिबेट, अ, स्ट्रेटजीज पढ़ेंगे सीडीएम की, कि कांग्रेस क्या-क्या चाहती थी इस तरीके से। और यहीं पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, यहाँ पे ही इसी टॉपिक में government of India act thirteen hundred and nineteen hundred and thirty five पढ़ेंगे। सो प्लीज ये देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद चैप्टर नंबर 22, अ, क्योंकि चैप्टर नंबर 21 जो है that is related to Congress का किस तरीके से रूल हुआ प्रोविंसेस में, कांग्रेस रूल किस तरीके से कर रहे थे प्रोविंसेस में, ये भी एक टॉपिक है, छोटा है, उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और, अ, फिर आपको चैप्टर नंबर 22 जो है, 22 that is like वही बताने जा रहा हूँ। चैप्टर नंबर 22 जो है वो क्या-क्या चीजें हमें बताता है। So chapter number 22 is about a nationalistic, Nationalist response in the wake of World War Two. तो यहाँ पे देख लीजिएगा चैप्टर नंबर 22 है। इसमें आप क्या पढ़ेंगे, गांधी एंड बोस को पढ़ेंगे, गांधी एंड सुभाष चंद्र बोस क्या बोल रहे थे। सेकंड इसमें पढ़ेंगे world war two and nationalistic क्या बोल रहे थे, वो पढ़ना है, ठीक है। अगस्त ऑफर के बारे में पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे आया था क्रिप्स मिशन, उसके बारे में बस और छोड़ दीजिएगा, और कुछ लेने की जरूरत नहीं है। चैप्टर नंबर 23 में हमें पढ़ना पड़ेगा, चैप्टर नंबर 23 में क्विट इंडिया मूवमेंट एक, यहाँ पे आएगा एक फेमिन जो कि बहुत ही बड़ी बीमारी आई थी ऑफ 1943, बहुत बच्चे छोड़ देते हैं। वेवल का एक प्लान आया था यहाँ पे, वो पढ़ना है। और आईएनए, इंडियन नेशनल आर्मी और सुभाष चंद्र बोस, बस इस टॉपिक में से इतना ही, और ज्यादा नहीं पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 24 में, आ, सॉरी चैप्टर नंबर 25 आ जाएगा। 25 में independence and partition, independence and partition ये पढ़ना है हम लोगों को। और 26 जो होगा वो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल के बारे में पढ़ा है, constitutional and administrative, administrative and judicially, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जुडिशियल डेवलपमेंट क्या हुई थी। इसमें सबसे पहले आपने एटली की स्टेटमेंट पढ़नी है, यानी कि चैप्टर नंबर 25 में एटली की स्टेटमेंट के बारे में दिया है। माउंटबेटन प्लान जिससे हम भारत के दो हिस्से किए गए थे, वो प्लान किस तरीके से आया। Partition of India and Pakistan कैसे हुई, ये पढ़ना है आपको, पार्टीशन ऑफ इंडिया। फिर ऑल एक्ट्स, जितने भी एक्ट्स आए उनको अलग से पढ़िएगा, all the acts are very much important. और उसके बाद judiciary and administrative work in India, इस तरीके से आप ये कंप्लीट कर देंगे। सो आई होप कि आपने देखा कि किस तरीके से मैंने कंप्लीट की। बाकी के चैप्टर्स जो हैं वो आप किस तरीके से कर सकते हैं, तो बाकी के चैप्टर्स को रिवीजन किया गया है, रिवाइज किया गया है। अगर आप देखते हैं 27 चैप्टर नंबर, तो survey of British policy in India, जो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं रखा गया है। चैप्टर नंबर 28 को मैं इंपॉर्टेंट देता हूँ। चैप्टर 28 आपको पढ़ना पड़ेगा। चैप्टर 28 आपको क्या बताएगा, economic impacts of, economic impacts of, impact of British rule in India, क्या इन्होंने इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई थी। तो इसमें आपको कुछ पॉलिसीज के बारे में बात करनी है। और चैप्टर नंबर 29 जो होगा वो प्रेस के बारे में बताएगा, डेवलपमेंट ऑफ प्रेस। तो इसमें कुछ एक्ट पास किए गए, हंटर कमीशन। तो जो 29 है ना, that is very very much important. यहाँ पे वुड डिस्पैच की आप बात करेंगे, अलग से पढ़ेंगे आप वुड डिस्पैच। वुड डिस्पैच के बाद आई थी हंटर कमीशन, उसके बारे में आप पढ़ेंगे। हंटर कमीशन के बाद आई थी सैडलर कमीशन, उसके बारे में बात करेंगे, सैडलर कमीशन क्या थी।
उसके बाद एक है वर्नेकुलर एजुकेशन के बारे में बात करेंगे और वारदा स्कीम ऑफ गांधी जी, ये स्कीम्स आप पढ़ेंगे। इस तरीके से आपका ये चैप्टर्स हो जाएँगे कंप्लीट। चैप्टर नंबर 30 भी इसी में इंक्लूड किया गया है, चैप्टर नंबर 29 एंड 30। और in the last in the foremost important part is the chapter number 31। इसमें आप बात करेंगे पीजेंट मूवमेंट की। पीजेंट मूवमेंट कितनी हुई थी भारत के अंदर, उनके बारे में, और इनका मतलब मेन एम क्या था, goal contribution of working classes इनने किस तरीके से की, और इस तरीके से जो है आपकी स्पेक्ट्रम होती है कंप्लीट। बेटा मुझे ऐसा लगता है कि इंटायरली यूट्यूब के चैनल पे अगर आप देखेंगे भी तो आपको इस तरीके से किसी ने स्पेक्ट्रम के बारे में नहीं बताया होगा। यदि ये सारी चीजें आप कर लेते हैं तो यकीन माने कि आपकी स्पेक्ट्रम हो जाएगी कंप्लीट। या बिपिन चंद्रा भी पढ़ते हैं तो उसमें भी यही टॉपिक मिलेंगे। प्लीज आई रिक्वेस्ट, जो भी ये वीडियो देख रहा है वो इसका एक पूरा स्ट्रक्चर बनाएगा ताकि मैं ग्रुप में बाकी बच्चों को भी सेंड करूँ। यकीन माने कि जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं पूरे इंटायरली यूट्यूब पे नहीं देखने को मिलेंगे। अगर ये चीज आपने कर ली, आपको दुनिया की कोई भी ताकत मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से हरा नहीं सकती। कल हम बात करेंगे रमेश सिंह की बुक की, इकोनॉमी की बात करेंगे कि उसमें कौन-कौन से स्टैंडर्ड टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। So thank you so much मेरे साथ जुड़ने के लिए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। कमेंट में जरूर लिखिएगा कि वाकई में क्या ये वीडियो आपने पहली बार ऐसा देखा जहाँ पे टीचर ने एक एक पॉइंट करके आपको बताया है। आपके नोट्स मुझे बूस्ट अप करते हैं, आपकी, आपके कमेंट्स मुझे जो है बूस्ट अप करते हैं, आपके व्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तक किसी बच्चे ने भी मेरी वीडियोस को शेयर नहीं किया है, ग्रुप्स में मैं नहीं देख रहा हूँ या कहीं पे भी मैंने नहीं देखा कि बच्चा जो है वो वाकई में उससे कोई इंस्पायर हो रहा है या उसको फायदा मिल रहा है, क्योंकि मैं वो कंटेंट दे रहा हूँ जो आपकी जरूरत है, वो कंटेंट नहीं जो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। आपने इंटायरली इस पूरे यूट्यूब चैनल के अंदर एक चीज देखी होगी कि कोई भी इररिलेवेंट टॉपिक नहीं आता है। करंट से भी टॉपिक आएगा तो जो जरूरत है। मेरा यकीन है कि इस पूरे चैनल का मेन मकसद यही है कि हम बच्चों को वो दें जो बच्चों की डिमांड है, जो बच्चे मुझे मैसेज करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप एक माइंड मैप बनाएँगे कि कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है ताकि बाकी बच्चों को भी दिए। और UPSC HISTORYGURU के इस चैनल को प्लीज आपकी बहुत ज्यादा हेल्प की जरूरत है। मुझे उम्मीद है मेरे बच्चे डेफिनेटली इससे मदद करेंगे। ये चैनल आपका है, इसको आपने ग्रो करना है। आए सब मिलके उन बच्चों को जोड़ें जिनके पास पैसा नहीं है, जो हर समय दूसरों से मदद मांगने की कोशिश करते हैं। मैंने ये चैनल बनाया भी इसीलिए है ताकि मैं आपके साथ जुड़ा रहूँ। आप मुझे मैसेज कीजिए कि सर इसकी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएँ, यकीन मानिए मैं उसी टॉपिक पे बनाऊँगा। मुझे इररिलेवेंट कंटेंट और गलत चीजें पढ़ाने का कोई भी मन नहीं है। मैं व्यूज के लिए नहीं पढ़ाता हूँ, मुझे पता है मेरे बच्चे को क्या चाहिए। जरूर एक दिन ये चैनल ग्रो करेगा और आपके साथ हमेशा रहेगा। Stay safe and stay blessed. Please अपने, प्लीज आई रिक्वेस्ट यू, अपने नोट जरूर शेयर कीजिएगा। Bye bye.